हेलो दोस्तों, आपने यूट्यूब की सबसे बेहतरीन वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आ गया हूं। आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। आपका CTET का एग्ज़ाम जो भी हुआ था उसकी आंसर की आज जारी कर दी गई है। आंसर की आने के बाद में आपका एक्सपेक्टेड CUTOFF क्या रहेगा ताकि आप लोगों का सिलेक्शन हो सके। और गाइज अगर जो आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, क्योंकि जो भी मैं आपको CUTOFF बताने वाला हूं वो बड़े बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूं, यही आपकी CUTOFF जाएगी। और आप लोगों को करना क्या है, मैं आपको कैटेगरी वाइज CUTOFF बताऊंगा, कितना परसेंटेज आपका पासिंग का रहेगा, सारी जानकारी आपको बेहतरीन तरीके से देने वाला हूं। आप लोग वीडियो को लाइक करते हुए ज़रूर चलना। पहली बार चैनल पे आए हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। देख लेते गाइस आपकी कैटेगरी वाइज CUTOFF क्या रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर कैटेगरी वाइज बात कर लेते हैं। अगर आपके जनरल में, अगर आपके जनरल में इतने मार्क्स बन रहे हैं, अगर आपके जनरल में इतने मार्क्स बन रहे हैं तो गाइज आप लोग सिलेक्शन के करीब हो। ओबीसी की मैं बात करूं दोस्तों, मैं आपको बार बार नहीं बोलूँगा, लाइक करते हुए चलना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना किसी भी टीचिंग एग्जाम के लिए। ओबीसी की मैं अगर बात करूं, अगर आपके यहाँ पर इतने मार्क्स हैं तो आप लोगों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एससी कैटेगरी की बात करूं, अगर आपके इतने हैं, एसटी की बात करूं, अगर आपके इतने मार्क्स हैं तो दोस्तों आप लोग सिलेक्शन के करीब हो। अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब परसेंटेज की बात कर लेता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर पासिंग परसेंटेज की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर आपके साठ परसेंट होने चाहिए, पचपन परसेंट ये आपकी पासिंग परसेंटेज है। ओके, पचपन, पैंतालीस, एसटी कैटेगरी में आपके चालीस परसेंट। अगर आपके इतने पासिंग परसेंटेज है तो गाइज आप लोग सिलेक्शन के करीब हो। सभी प्यारे बच्चे क्या करेंगे, मुझे कमेंट करके बताएंगे आपके नंबर कितने बन रहे हैं, कैटेगरी क्या है, आपका मेल है या फीमेल है, ठीक है, किस डेट को आपका एग्ज़ाम था। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, वीडियो अच्छी लगे नीचे लिख देना नाइस वीडियो, और पहली बार चैनल पे आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएंगे नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। ओके गाइस, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।